आपका बात अब राजधानी की, जहाँ लगातार बढ़ते अपराध को देखकर ये लग रहा है कि बदमाशों में कानून का खौफ लगभग खत्म हो चुका है। अब रनहौला मामले में, रनहौला थाने में एक ऐसी वारदात हुई जिसे देखकर आप हैरान रह जाएँगे। वहाँ तीन हथियारबंद बदमाश एक केबल ऑपरेटर के दफ्तर में घुसते हैं, वहाँ बैठे लोगों पर गोलियाँ बरसाना शुरू कर देते हैं। वारदात की तस्वीरें सीसीटीवी में कैद हो गई हैं। कल शाम की ये वारदात है। तीन बदमाशों ने पंद्रह राउंड फायरिंग की और हमले में केबल ऑपरेटर को दो गोलियाँ लगी। हालाँकि पुलिस की तरफ से अभी गोली मारने और फायरिंग की वजह साफ नहीं है। पुलिस ने मौके और आसपास से पंद्रह से ज्यादा खोखे बरामद किए हैं। ये उस वक्त का फुटेज है जब ये बदमाश बेखौफ होके कई राउंड फायरिंग कर रहे थे। वहाँ के लोग भी अचानक हैरान रह गए कि आखिरकार ये फायरिंग क्यों की जा रही है। तो ये सनसनीखेज शूटआउट दिल्ली का है, जहाँ पर बेखौफ बदमाशों ने इस वारदात को अंजाम दिया।